नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, दैनिक राशिफल के बारे में जानते हैं, उससे पहले जान लेते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। तो 26 अप्रैल 2021 सोमवार का दिन है, चैत्र मास के शुक्ल पक्ष के चतुर्दशी तिथि है। वहीं नक्षत्र इस समय चित्रा रहेगा। वज्र नामक योग का निर्माण हो रहा है। अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट से लेकर बारह बजकर तीस मिनट तक रहेगा। राहु काल का समय सुबह सात बजकर तेरह मिनट से आठ बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। राहु काल के समय कोई भी शुभ कार्य न करें। तो तुला राशि वालों, आज व्यापारी वर्ग के जातकों को व्यापार के क्षेत्र में, व्यवसाय के क्षेत्र में कामकाजों को ज़्यादा टालने से बचने का प्रयास करने होंगे। अगर आप कामकाजों को टालते हैं तो आपको नुकसान हो सकता है। इसलिए तुला राशि के जातकों से अनुरोध है कि कामकाजों को टालने से कोशिश न करें। मित्रों, हालांकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा मित्र आज बनेंगे, मित्रों की संख्या में आपकी बढ़ोतरी होंगी, परंतु कुछ ऐसे भी मित्र हैं जो कि आपके शत्रु हो सकते हैं, आपको नुकसान पहुंचाने की साजिश कर सकते हैं, बहुत सारे प्रकार कर सकते हैं जो कि मुश्किलों में आपको डालने की कोशिश कर सकते हैं। ऐसे में आपको उन सब शत्रुओं से सचेत रहने की जरूरत होगी, उनसे आप नुकसान पहुंचाने से आपको बचने का प्रयास करने होंगे तथा आपको कामकाजों को टालने से बचने का जरूरत रहेगा। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि जो लोग विद्यार्थी हैं, विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में आ रही बाधाएं खत्म हो जाएंगी। प्रतियोगिता परीक्षा में भी आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। आप अपने एक नए कामकाजों की तलाश में भी ज़्यादा से ज़्यादा पार्ट टाइम जॉब ढूंढने की कोशिश करेंगे और आपको मिलेंगे भी। आज के दिन तुला राशि के जातकों के लिए ऐसा शुभ योग है कि आपको कई प्रकार की मुश्किलों को दूर करने का मौका भी मिलेगा। वहीं आपको बता दें कि इस समय घर परिवार में चल रहे लड़ाई झगड़े भी दूर होने वाले हैं। विद्यार्थियों को बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगे। प्रॉपर्टी को लेकर अगर कोई विवाद चल रहा है तो उन सारे के सारे आपके पक्ष में आता हुआ दिखाई दे रहा है। दोपहर के समय आप अपने मित्रों के साथ पार्टी वगैरह कर सकते हैं। संतान भी अगर आपके है तो उनका विवाह को लेकर कोई प्रस्ताव आ सकता है। संतानों से भी आपको कोई अच्छी खुशखबरी मिल सकती है। वहीं आप काफ़ी ज़्यादा खुश होंगे। दूसरी तरफ आपकी लाइफ में खुशियां बनी रहेंगी, बढ़िया रहेगा, कारोबार भी बढ़िया रहेगा। आपके करियर में बहुत ही बड़ी खुशखबरी और एक अलग ही उछाल पड़ेगा। नौकरी पेशा वाले जातकों को काम काजों में थोड़ा सा ध्यान रखने होगा। अगर आप थोड़े से भी लापरवाही करेंगे तो आपको भारी नुकसान हो सकता है। मित्रों, वैसे तो आपके जीवन में आपके अंदर बहुत सी खास रहने वाली हैं और बहुत बेहतर योग दिख रहा है। किसी कार्य के संपन्न होने से आपका कॉन्फिडेंट बढ़ेगा, आप प्रसन्न होंगे, लेकिन माँ की ओर से आपको तनाव मिल सकता है। थोड़े से माँ भी आपको परेशान कर सकती हैं, परंतु उनकी परेशानी या उनकी कही गई बातों को आप बुरा ना माने। आप उनसे जितना ज़्यादा लगाव रखोगे उतने ही ज़्यादा आपको फायदे मिलेंगे। तथा तुला राशि के जातकों को जीवन में हर कार्य को सरलता से करने का कोशिश करने होंगे। आप जो भी कार्य करेंगे उस कार्य में सफलता को प्राप्त करोगे। आपके घर परिवार में लाइफ पार्टनर का सपोर्ट भी आपको मिलेगा। आपके जीवन की बड़ी से बड़ी समस्याएं भी आसानी से हल हो जाएंगी।
आपको इस समय बड़ी खुशखबरी और परिवार के माहौल में काफ़ी ज़्यादा बदलाव देखा जा सकता है, जो कि आपके लिए शुभ रहेगा। तो तुला राशि के जातकों के लिए बड़ी खुशखबरी आने वाली।
मित्रों, धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपको घर परिवार में बहुत बड़ी खुशखबरी मिल सकती हैं। आप अपने संतान की ओर से भी कोई सुनहरे अवसरों की प्राप्ति कर सकते हैं। आप अपने शत्रुओं पर भी जीत को हासिल कर सकते हैं। आपको अलग अलग क्षेत्रों से नई और काफ़ी खास जानकारी मिल सकती हैं। वहीं रोजगार के कुछ नए अवसर मिल सकते हैं। आपके कुछ रुके हुए काम भी सही वक्त पर होंगे। आप अपने जीवन को बेहतर बना सकते हैं। आप लोगों पर महादेव जी का विशेष आशीर्वाद बना रहेगा। मित्रों के सहयोग से आप कोई नया कारोबार की शुरुआत कर सकते हैं। आपको धन लाभ हो सकता है। शारीरिक समस्याओं से छुटकारा मिल सकते हैं। आपकी आमदनी बढ़ेंगी। आप धन का संचय करने में सफल होंगे। माँ लक्ष्मी जी की कृपा से घर परिवार का माहौल काफ़ी अच्छा रह सकता है। परिवार के लोगों के बीच आपसे तालमेल आपके बेहतर होंगे। आपका भाग्य प्रबल रहेगा। भाग्य का हर क्षेत्र में सहयोग मिल सकता है। आप अपने कामकाज से संतुष्ट रह सकते हैं। नौकरी पेशा वाले लोगों को अपने वर्तमान नौकरी बदलने के प्रयास कर सकते हैं। आप अपने जीवन में विशेष बड़े खुशखबरी को हासिल कर सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपके सोचे हुए कार्य भी पूरे होंगे। आपको जीवन में लाभ की प्राप्ति होंगी तथा माता लक्ष्मी जी की कृपा से आप अपने सपनों को साकार कर सकते हैं और आप अपने इज्जत पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी कर सकते हैं। इसमें आपको अलग अलग क्षेत्रों से नई और काफ़ी खास जानकारी मिल सकती हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि इस समय आपके जीवन में कई प्रकार के परिवर्तन होंगे, कई प्रकार के लाभ भी आपको प्राप्त हो सकता है। आपके रुके हुए सारे काम बनेंगे। आपके जीवन में खुशियां आ सकती हैं। आपको अपने जरूरी कामों पर ध्यान केंद्रित करके रखना होगा। आपके पास काम कुछ अधिक होंगे। सभी प्रकार की जिम्मेदारी को पूरा करने की कोशिश करें। संपत्ति में धन निवेश होने की योजना बन सकती है। माता लक्ष्मी जी की कृपा से पैसों से संबंधित कोई उलझा हुआ मामला भी आसानी से सुलझेगा। आपको अपने काम काजों को पूरा करने के मौके प्राप्त करने होंगे। यदि किसी भी प्रकार के कोई भी अनदेखी न करें। बुजुर्गों की सलाह भी आपके लिए अच्छी हो सकती है और किसी बड़े कार्य को लेकर आप अपने ध्यान को केंद्रित कर सकते हैं। आपको किसी खास लोगों के साथ बेहतरीन मुलाकात करने के मौके मिल सकते हैं। आपके कार्य प्रणाली में सुधार आ सकता है। आप लोगों के ऊर्जा के स्तर में बढ़ोतरी होंगी और हनुमान जी की कृपा से आपकी परेशानियां भी दूर होंगी। जो लोग काफी लंबे समय से रोजगार की तलाश में भटक रहे थे, उनको भी किसी अच्छी कंपनी से जॉब का ऑफर मिल सकता है। आपको माता पिता का आशीर्वाद मिल सकता है और किसी विशेष कार्य में आपके द्वारा की गई मेहनत भी सफल होंगी। आपका संपर्क भी प्रभावशाली लोगों से हो सकता है जो आपके लिए बेहद ही फायदेमंद साबित होंगे। अस्थायी संपत्ति के कार्य भी आपको बड़ा लाभ दे सकते हैं। आप अपने सपनों को साकार करने के लिए प्रयास कर सकते हैं। इस समय माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में आपको बड़ा परिवर्तन होंगे। आप अपने व्यापार जगत में प्रगति कर सकते हैं। धन कमाने के नए अवसर मिल सकते हैं। जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट समाप्त होंगे और पारिवारिक सुख सुविधाओं में वृद्धि होंगी। पुराने समय में किए गए धन निवेश से आपको वर्तमान में लाभ मिल सकता है। चल और अंचल संपत्ति में इजाफा हो सकते हैं। लव लाइफ में आने वाली परेशानियां भी दूर होंगी।
सफल होंगे। प्यार को बढ़ावा मिल सकता है। आपको जीवन में भगवान शनिदेव जी की काफी ज्यादा प्रसन्नता मिल सकती है। शनिदेव जी की कृपा से आपको बहुत ही जल्द बड़े शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगी। आप लोगों का भाग्य भी प्रबल रहेगा और शनिदेव जी की कृपा से भाग्य के बलबूते आपको बड़ा फायदा मिल सकता है। अचानक से आमदनी के नए मार्ग हासिल हो सकते हैं। हर क्षेत्र में आपकी पकड़ मजबूत रहेंगी। परिवार से जुड़ी आपकी हर चिंताएं दूर होंगी। नौकरी के क्षेत्र में पदोन्नति और आय में वृद्धि हो सकती है। आपके सभी कष्टों का अंत होंगे। जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी। आपको जीवन में लाभकारी योजनाओं को बनाने के मौके मिल सकते हैं तथा इस समय आपकी किस्मत में लिखे हुए हर चीजों की प्राप्ति आप कर सकते हैं। आपको जितना हो सके दूसरों की भलाई के बारे में कार्य करने होंगे, उतने ही तेजी से प्रगति करने में आप कामयाबी को हासिल कर सकते हैं। क्रोधित अवस्था आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है, इसलिए क्रोध को त्याग कर शांति का मार्ग धारण करने की आवश्यकता है। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार की विनाशकारी शक्तियों का अंत होंगे। आपको माता लक्ष्मी जी की कृपा से जीवन में आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। इनकम के क्षेत्र में आपकी लगातार बढ़ोतरी होंगी। सच्चे मन से माता लक्ष्मी जी की आराधना करके शुरू किया गया कार्य भी आपके लिए सफल होंगे। अचानक से आपको अपने दैनिक जीवन में नई खुशखबरी मिल सकती है। आप अपने स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखने की कोशिश करें। आप अपने जीवन में सफलता को हासिल कर सकते हैं। आपके सभी प्रकार की अधूरी मनोकामनाएं पूरी होंगी। बार बार लगातार किया गया प्रयास आपके लिए लाइफ चेंजिंग साबित हो सकता है। आप अपने वाहन का उपयोग सावधानी से करने की कोशिश करें। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके लिए आने वाला समय बेहद ही आनंददायक रहने वाला है। आपको अचानक से नई खुशखबरी मिलने वाली है। आपको अपने जीवन में कई प्रकार के बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे और आपको अच्छे और सुनहरे अवसरों की प्राप्ति हो सकती है।